आगे बढ़ते हुए खबरें आपको बता दें, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। पार्टी के एक वरिष्ठ नेता महंत रामसुंदर दास ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। महंत रामसुंदर दास को पार्टी ने इस बार रायपुर दक्षिण सीट से प्रत्याशी बनाया था, लेकिन उन्होंने इस हार की नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया है। रामसुंदर दास का कहना है कि मैं मठ मंदिर के माध्यम से जनता की सेवा करता रहूंगा, अभी किसी भी अन्य पार्टी में जाने का विचार नहीं है।
2023 में कांग्रेस पार्टी की हार के बाद लगातार कांग्रेस के नेता जो है पार्टी छोड़ रहे हैं, लेकिन आज महंत रामसुंदर दास जो दक्षिण विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी थे, उन्होंने भी कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। हम सीधा बात करेंगे। महंत जी, काफी पुराने नेता रहे हैं कांग्रेस पार्टी के, आप पूर्व विधायक भी रहे हैं कांग्रेस पार्टी से, आप क्या कारण है जो आज आपने पार्टी छोड़ दी?
पार्टी के सभी वरिष्ठ नेताओं ने और हमारे शीर्षस्थ नेताओं ने मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास करके रायपुर दक्षिण विधानसभा क्षेत्र से मुझे अपना प्रत्याशी बनाया। इस चुनाव में हमने सब ने मेहनत किया, सभी कार्यकर्ता एक साथ मिल करके कदम कदम मिला करके चले, लोगों के बीच में गए, प्रत्येक घर में, चौक चौराहे में, गलियों में हम जाते रहे, सबसे चर्चा करते रहे। आशा थी कि कांग्रेस इस सीट से प्रत्याशी बनाए हैं तो ये सीट निकलेगी, लेकिन परिणाम आया वो बहुत अप्रत्याशित था और अब तक के चुनाव जितने हुए हैं उसमें सबसे ज़्यादा अंतर से पराजय का सामना करना पड़ा।
एक चीज महाराज जी और देखा गया, जो आपने पत्र लिखा है, हार की जिम्मेदारी आपने खुद लिया है, क्योंकि बहुत अंतर से यहाँ पर बृजमोहन अग्रवाल की जीत हुई और आपकी हार हुई।
निश्चित रूप से प्रत्याशी मैं था और इतने लंबे अंतर से पराजय हुई है तो मेरी अपनी जिम्मेदारी बनती है। मैंने अपना नैतिक जिम्मेदारी लिया है और उसके तहत मैंने पार्टी को अवगत कराया है, मैंने इस्तीफा दिया है।
महंत जी, अब आगे क्या तय किए हैं, अब आगे क्या करना है?
मैंने कोई तय नहीं किया है। मैं भगवान का सेवक हूँ, सेवा मैं करता रहूँगा और मठ मंदिर के सेवा के साथ साथ जनता जनार्दन की सेवा इस रूप में करता रहूँगा।
ये थे हमारे साथ महंत रामसुंदर दास जी। इनका साफ तौर पे कहना है कि काफी बड़ी जो वोट प्रतिशत था वो यहाँ पे रहा हार का कारण, और कहीं ना कहीं हार से काफी दुखी भी है, काफी विचलित भी, इसलिए पार्टी के प्राथमिक सदस्यता से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। हालांकि आगे का क्या करना है ये तय अभी नहीं किए हैं। कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं कुलेश्वर पांडे, बंसल न्यूज, रायपुर।
और महंत रामसुंदर दास के इस्तीफे के बाद अब कांग्रेस में हड़कंप मच गया है। ऐसे में महापौर एजाज ढेबर पहुंच गए हैं दूधाधारी मठ रामसुंदर दास को मनाने के लिए। और फिलहाल महंत रामसुंदर दास से बातचीत की जा रही है, उनसे पूछा जा रहा है कि आखिर क्यों उन्होंने इस्तीफा दिया या मनाने की कोशिश भी, समझाइश देने की कोशिश भी उन्हें की जा रही है।
तो महंत रामसुंदर दास कांग्रेस के नेता और उसके साथ ही दक्षिण रायपुर से विधायक, माफ करिएगा, प्रत्याशी बनाए गए थे, लेकिन चुनाव क्योंकि हार गए हैं, कांग्रेस पार्टी को भी हार का सामना करना पड़ा, ऐसे में उन्होंने जिम्मेदारी लेते हुए प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया और एजाज ढेबर उन्हें मनाने के लिए पहुंचे। संवाददाता कुलेश्वर हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। कुलेश्वर, बहुत महत्वपूर्ण है कि हार के बाद आप अपनी जिम्मेदारी खुद तय करें और उन्होंने, रामसुंदर दास जी ने ऐसा किया भी, प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया। लेकिन फिलहाल ये जानकारी दीजिए कि महापौर और उनके बीच में क्या कुछ चर्चाएं हुई है, क्या मनाने में कामयाब हो पाए हैं महापौर एजाज ढेबर रामसुंदर दास जी को?
देखिए बिल्कुल जो है रामसुंदर दास जो है कांग्रेस पार्टी का एक बड़ा चेहरा है, अपने आप में पहचान के मोहताज नहीं है, महंत के रूप में पूरा प्रदेश उनको जानता है। निश्चित तौर पे इस तरह से दक्षिण विधानसभा में उनको करारी हार मिली, हार की जिम्मेदारी हालांकि वो खुद लिए हैं, लेकिन इस्तीफा जो है कांग्रेस पार्टी से दे दिए हैं। मान मनोबल चल रहा है, वहां पर एजाज ढेबर जो है पहुंचे हुए हैं, उनसे मुलाकात करो, प्रयास किया जा रहा है, टटोला जा रहा है कि आखिर इस्तीफा किस लिए दिए हैं। देखिए लेकिन लेटर में साफ तौर पर महंत रामसुंदर दास ने कह दिया है कि जो हार हुई है इसकी जिम्मेदारी है और प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देता हूं। हालांकि महापौर एजाज ढेबर प्रयास कर रहे हैं कि वो मान जाए, लेकिन अंतिम फैसला जो है महंत रामसुंदर दास को लेना है। हमने इससे पहले जब उनसे बात की तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हार बहुत करारी हुई है, बहुत बड़ी अंतर से हुई है, इसलिए मैं पार्टी से इस्तीफा दे रहा हूँ, मैं वो चीज नहीं कर पाया जो मुझे करना था यहाँ पर। तो कुल मिलाकर मान मनोबल चल रहा है, वहां पर अभी भी बैठे हुए हैं। जी।
शुक्रिया आपका कुलेश्वर जानकारी के लिए। हालांकि कितना कामयाब हो पाते हैं।